सत जय भीम। इस वक्त हम हैं गोंदिया के केटीएस अस्पताल में और ये जो देख रहे हैं आप मेरे पीछे, ये पोस्टमार्टम डिपार्टमेंट है और इस पोस्टमार्टम डिपार्टमेंट में काफ़ी हड़बड़ी है और काफ़ी हलचल मची हुई है। ये क्या मामला है, क्यों मामला है, तमाम चीज़ों को लेकर बातचीत करेंगे। हालांकि अभी जो हमारे पास प्राइमरी जानकारी आई है उस जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि एक लड़की ने सुसाइड कर ली, ऐसा पुलिस का कहना है, लेकिन उसके मायके मायके के जो लोग हैं उन्होंने बड़ा आरोप लगाया। उनका ये कहना है कि वो आत्महत्या नहीं कर सकती है। इसके बाद जो है लड़की का जो पति है वो फिलहाल उसने अपने आप को सरेंडर कर दिया है और अभी जो मामला है अभी तक कुछ भी सामने नहीं आया, क्लियर नहीं हुआ है, लेकिन लोगों का जो आक्रोश है लगातार बढ़ता जा रहा है, मामला जो है वो लगातार गर्मा रहा है। तो अभी हम कुछ लोगों से बातचीत करेंगे। फिलहाल जो है लड़की के परिवार से बातचीत करेंगे, लड़की के जो माता पिता चाचा है उन लोगों से बातचीत करेंगे, भाइयों से बातचीत करेंगे कि आखिर वो क्या चाहते हैं और ये मामला क्यों इतना गर्मा रहा है। चौबीस घंटे हो चुके हैं इस बात को, उसके बाद अभी पोस्टमार्टम हो रहा है, अभी तक बॉडी किसी ने लिया नहीं है। तो पूरा मामला क्या है समझते हैं हम। उनके परिवार के एक साथी हमारे साथ हैं। आ, क्या भाई हैं आप? हाँ, क्या बताएंगे ये जो मामला चल रहा है इस पर क्या बताएंगे आप?
दीपक डाहट दीपक डाहट। मैं ये बताना चाहता हूँ मैडम कि ये जो बॉडी है, ये जो हत्या हुई है, जो खड़बंदा में जो कापसे फैमिली में हत्या हुई है, जो हमारी सिस्टर लगती थी, लगती है, और ये इसकी जो हत्या की गई है, उस हत्या प्रकरण में पूरा प्रशासन इन्वॉल्व दिखता है मुझे। जब हम दवनेवाड़ा थाना के जो वहाँ का प्रभार संभालते हैं पाटिल साहब करके, उनके साथ में हमने जितनी भी बातें करी उससे हमको ये संशय हुआ है, हमको ये महसूस हुआ है कि वो लोग उनको बचाने का काम कर रहे हैं। कभी कानूनन प्रोसेस की बात बता करके करते हैं, तो कभी हमारे खुद के वो जो लेडी मरी हुई है उसके बहन के, यानी वो बहन उनकी जो भाइयों को उनको माइंड वॉश करके उनको कहीं ना कहीं ये मामला ढीला करने की बात कर रहे हैं। अभी अभी पोस्टमार्टम हुआ है, हमारे भी लोग जो है वहाँ पर ये ऐसी उनकी माइंड वॉश करने के बाद में जो बातें करते हैं वो उनके फेवर में चले जाते हैं और ये मामला ढीला होते जा रहा है। मुझे ऐसा लगता है उनकी हत्या हुई है, उसके फैमिली का कोई भी व्यक्ति कल से देखकर कापसे फैमिली का कोई भी व्यक्ति उस परिसर में आया नहीं और वो खुद सरेंडर हुआ करके जब थानेदार से हमने बात करे तो बोले ये लीगल नहीं है, इलीगल है, ये बात करके हमको समझाया।
परिवार का क्या आरोप है?
परिवार का ये आरोप है उसकी हत्या हुई है और उसको कानूनन जो हत्या की सजाएं लगती है उसके पूरे फैमिली पर वो सजा लगनी चाहिए। और
ऐसा क्यों लग रहा है आपको कि हत्या हुई?
उन्होंने हत्या की है इसलिए हमको लग रहा है, क्योंकि उस लड़की से हमने जब भी बीच बीच में बातें होती थी, मेरे से भी होती थी, वो लड़की कभी भी उनका दहशत भरा वातावरण उसके साथ में होता था, दहशत भरी बातें उसके साथ में की जाती है जाती थी, ये बात हमको बिल्कुल पता चलता था।
कितने साल हो गए थे शादी?
शादी को उन्नीस, अठारह से उन्नीस साल हो चुके हैं और इसके बीच बीच में भी वहाँ पर एक दो मीटिंगें हुई, एक बार एफआईआर भी हुआ और ये सब बातें वहाँ पे
ऐसी प्रताड़ित प्रताड़ना क्यों कर रहे थे उनके परिवार की तरफ से? क्या
क्यों? कि उसको एक तो वो सावली थी, काली थी, उसको ये बोला जाता था, उसके तरफ बच्चे नहीं हुए, बच्चे नहीं हुए तो अब ये बात बच्चे इसलिए क्यों नहीं हुए ये मुझे भी नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन वो बच्चों का ताना देकर भी उसको प्रताड़ित किया जाता था। और बीच बीच में उससे उस तुम्हारे माँ बाप के पास में बहुत सारा पैसा है तो हमारी मदद भी होनी चाहिए, इसलिए भी प्रताड़ित किया जाता था।
तो मेंटली हरासमेंट लगातार हो रहा है।
बिल्कुल मेंटली हरासमेंट था वो, बिल्कुल उसको हरासमेंट करते हुए उस लड़की को पूरा पागल टाइप का कर दिया गया, ऐसा मेरे को लगता है।
अच्छा, वो जो आप एफआईआर के लिए गए थे पुलिस स्टेशन, उसका क्या हुआ?
पुलिस स्टेशन में जाने के बाद में वहाँ का थानेदार ये बोल रहा था कि बोले पीएम रिपोर्ट आने दो, उसके बाद में हम एफआईआर लेंगे, प्रारंभिक कोई एफआईआर नहीं।
अच्छा, और अभी जो है उनकी बॉडी जो लेने के लिए यहाँ से रिसीव करने के लिए उसके कौन से परिवार के कौन से परिवार के लोग आए?
कल से ही नहीं थे, आज भी नहीं है। जब हमने थानेदार से ये बात अभी कही कि उसके घर का ये सदस्य है और उसकी हत्या इन्हीं लोगों ने की है, कोई भी बिल्कुल नहीं आए यहाँ पर कोई भी।
ससुराल वाले कोई नहीं आए?
जब थानेदार ने उनसे बात की है, जो वो जो सुशील कापसे है, जो लेडी का मिस्टर है, उसने मना कर दिया कि वो बॉडी को उन्हीं की तरफ सुपुर्द करो, ऐसा बोला है उन्होंने।
तो अभी बॉडी जो है मायके वाले लेकर जा रहे हैं अपने घर।
अभी तो बिल्कुल अभी अभी मायके वाले लेके जाएंगे, हम लोग लेके जाएंगे और उसका अंतिम दाह संस्कार करेंगे।
तो पीएम रिपोर्ट के बाद हो सकता है कि एफआईआर हो।
मुझे ऐसा लगता है पीएम रिपोर्ट रिपोर्ट में भी यहाँ पर जो मिली भगत मैं देख रहा हूँ, वो मिली भगत होने के बाद में पीएम रिपोर्ट भी ए, उनके बचाव के, यानी वो जो हत्या करने वाले के बचाव में आएगी, ऐसा मुझे महसूस हो रहा है।
आप बड़ा आरोप लगा रहे हैं पुलिस प्रशासन पर।
बिल्कुल हो रहा है, बिल्कुल बिल्कुल प्रशासन पर लगाएंगे, क्योंकि हमारी जितनी बातें हुई है प्रशासन के कर्मचारियों से, उनके साथ में हमारे को केवल दबाव डालने का काम किया है उन्होंने, न कि हमारी सहायता किया है।
ठीक है, इसके बारे में अब हम पुलिस प्रशासन से बात करेंगे और जो पीएम रिपोर्ट रहेगी उस रिपोर्ट को लेकर भी जो है किस प्रकार की रिपोर्ट आती है, क्योंकि सारा जो मामला है पुलिस प्रशासन ने पीएम रिपोर्ट की तरफ ढकेल दिया है। जब पीएम रिपोर्ट आएगी और पीएम रिपोर्ट के अनुसार पता चलेगा कि डेथ कैसे हुई, क्या हुई, उसके बाद ही जो चार्जेस है वो लड़के पर लगाए जाएंगे। तो फिलहाल हम पुलिस प्रशासन से बात करते हैं, पुलिस प्रशासन भी हमारे साथ है और अभी देखेंगे परिवार के कुछ लोग अगर यहाँ पर होंगे तो उनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। फिलहाल जो है दौनेवाड़ा पुलिस स्टेशन के थानेदार हमारे साथ है। तो पाटिल जी, ये जो पूरा मामला हुआ है, परिवार जो है गंभीर आरोप लगा रहा है, पुलिस प्रशासन भी सवालों के घेरे में है, क्या बताएंगे इस मामले को लेकर?
मैडम, कल जब हमें ये मामले के बारे में पता चला तो हम तुरंत स्पॉट पे गए थे। स्पॉट पे गए, बॉडी निकाल के केटीएस में लाई। तो इस पीएम की पीएम रिपोर्ट अभी आना बाकी है। और कल हमने एडीआर यानी मर्ग दर्ज किया है। तो अभी जो रिपोर्ट आएगी उसके तहत जो भी उनके रिलेटिव का ऑब्जेक्शन रहेगा, उस जैसे वो बोलेंगे वैसे हम कंप्लेंट ले लेंगे और आगे की जांच करेंगे।
अच्छा, परिवार का जो अ, मतलब जो मायके वाले हैं उनका ये कहना है कि सस्पेक्ट जो है उनके घर, घर परिवार के लोग हैं और कई बार उनका उन्होंने ये देखा कि डेड बॉडी निकालते समय परिवार का एब्सेंट होना या फिर यहाँ पर जब बॉडी रिसीव करने के समय भी उनका एब्सेंट होना और डेट होने के बाद भी उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया है, तो और रात को उसका तीन बजे फ़ोन आना लड़की का अ, मायके में भाई को, तो ये तमाम चीज़ों को लेकर लग रहा है परिवार को कि जो सस्पेक्ट है उनके घर घर परिवार के मतलब कि पति के परिवार के हैं, इसको लेकर आपने कभी इस एंगल पे नहीं सोचा है?
देखो, गुना दा, दाखिल होना काम बाकी है, हम इन्वेस्टिगेशन में वो सब ले लेंगे, बराबर है। अभी तो सिर्फ मर्ग दाखिल किया है, अभी जब पीएम रिपोर्ट आएगी उसके तहत अपन मामला दाखिल करेंगे और उसके बाद इन्वेस्टिगेशन में सब बातें करेंगे।
पुलिस प्रशासन पर कोई किसी भी प्रकार का दबाव तो नहीं है?
बिल्कुल कभी नहीं। दबल जो अभी वो लोग आएंगे, पीएम रिपोर्ट आएगी, उसके हिसाब से एफआईआर दाखिल होगी और उसकी बड़ी निष्पक्ष जांच हो जाएगी, उसके में कोई भी टेंशन नहीं है।
सर, मैं एक कानूनन टेक्निकल सवाल करना चाहूँगी। अगर जैसे कि अभी उनका आरोप है तो उनका कहना था कि उनके ऊपर एफआईआर होना चाहिए, लेकिन एफआईआर नहीं हो पाई और आपका कहना है कि पीएम के बाद होगी, तो ये कोई टेक्निकल रीज़न है क्या? ऐसा ऐसा कोई नियम है, कानून है?
हाँ, तो रात को जो अपनी मर्ग दाखिल किया उसके बाद इनके साथ चर्चा हुई, खुद ही गजभिये सर हाजिर थे, उनके भाई थे, तो एक सब कन्विंस हो गई पीएम नोट के बाद अपन करेंगे। तो अभी जो पीएम नोट आएगी उसके बाद हम एफ I R hundred percent दर्ज करेंगे।
अभी बॉडी बॉडी लेने उनके पति के परिवार से कोई नहीं आया है और अभी बॉडी ये लोग लेकर जा रहे हैं, तो इस ये कोई मामला नहीं बनता है कि उनके परिवार के लोग क्यों नहीं आए?
जैसे ये मृतक के भाई गुलशन है और उसके दो कोई भाई लोग हैं, उन्होंने मुझे बताया कि सर उनके पूछिए, तो उनके सामने मैं स्पीकर ऑन करके बताया है, तो उसके आदमी ने बताया कि नहीं बॉडी उनको लेके जाने दो, मैं नहीं लूँगा। वैसे मैं स्टेशन डायरी यानी हमने डॉक्यूमेंट पे ले लिया है, तो बॉडी लेके आना नहीं आना उनका फ़र्ज है, उसके बारे में पुलिस का कोई इंटरफेयर नहीं रहता है।
तो आप ये जो लोग हैं इनका जो मानना है कि लड़की को न्याय मिलना चाहिए, इनके परिवार को न्याय मिलना चाहिए, इसको लेकर पुलिस प्रशासन जो है वो कितनी कितनी वफादार रह पाएगी? क्या हमने उम्मीद लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए आपकी तरफ से?
हर केस में केस देखो, किसी की भी जान जाती है, किसी को मारपीट भी होती है, तो हम उतना उसको ग्रेविटी समझ के ही इन्वेस्टिगेशन करते हैं और चार्जशीट फाइल करते हैं। तो बिल्कुल आप पुलिस के ऊपर निश्चिंत भरोसा करिए, एकदम ठीक से जांच होगी और चार्जशीट फाइल किया जाएगा।
अभी परिवार ने कोऑपरेट करना चाहिए, यही उम्मीद आप कर रहे हैं?
बिल्कुल करना ही चाहिए, हम उनको करेंगे, उन्होंने करना चाहिए।
पीएम रिपोर्ट में अगर कुछ गड़बड़ी होने की भी वो शंका जता रहे हैं, लोगों का ये कहना है कि उधर जो है पुलिस पटेल है, मतलब कि आपके ही कर्मचारी रहे है, उसके बाद में हो सकता है कोई पॉलिटिकल दबाव हो, तो इसलिए उनका कहना है कि पीएम रिपोर्ट में भी कुछ गड़बड़ी हो सकती है, तो उसका कैसे करना है?
देखो, आप भी पत्रकार हो, पीएम रिपोर्ट बनाते हैं मेडिकल ऑफिसर, बराबर है, उसमें पुलिस पाटिल, पुलिस, हम खुद अंदर नहीं जाते हैं।
तो जो देता है मेडिकल ऑफिसर देता है। मेडिकल ऑफिस जो दे देंगे उसके ऊपर किसका दबाव वगैरह कभी नहीं रहता है। प्रशासन के ऊपर क्यों दबाव में क्यों काम करे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो हम निष्पक्ष उसकी जांच करेंगे।
तो अभी हम जो बात कर रहे थे, इस बातों से जो है घर के लोग संतुष्ट तो नहीं हो पाएंगे, लेकिन ये तमाम सारी बातें इसलिए हम आपको बता रहे हैं क्योंकि पारदर्शिता का जो है वो ट्रांसपेरेंसी मेंटेन होनी चाहिए। परिवार का जो कहना है वो एक, और फिलहाल जो है अभी जो लड़की का पति है वो आपकी गिरफ्त में है, ऐसा कुछ सुनने में आया है?
गिरफ्त नहीं है, सस्पेक्ट करके हमने उसको ताबे में ले लिया है। अभी एफ I R दाखिल हो हाँ, अभी वो भाग नहीं जाए तो हम सस्पेक्ट करके ताबे में ले सकते हैं, ले लिया है।
वो नजर, नज़रबंद है। तो अभी अगर कार्रवाई भी अगर होगी तो सिर्फ क्या उनके पति पर होगी या उसके पूरे परिवार पर होगी?
जो एफ I R दाखिल होगी, एविडेंस देखेंगे, हमारे जो भी सीनियर ऑफिसर्स हैं उनका गाइडेंस लेंगे, उसके बाद फिर
इतना जो लेंथी प्रोसीजर हुआ, मतलब कल 12 बजे ये पता चलता है कि डेथ हो गई, मतलब डेड बॉडी मिलती है, उसके बाद ये 24 घंटे हुए, तो ऐसे में तो कई आपके सुराग तो गायब भी हो गए होंगे,
देखो कल जैसे नहीं, हाँ, तो कल जैसे भी हमें इस घटना की जानकारी मिली तो हम तुरंत स्पॉट पे गए।
छूट छूट भी जाते होंगे।
स्पॉट पे जाने के बाद दीपक करके उनके ही कोई भाई है, उन्होंने लगभग दो घंटा हमें बॉडी निकलने दिया कि जब तक प्रसार माध्यम में नहीं आते हैं तब तक के बॉडी नहीं निकलना चाहिए। उसमें दो घंटा डिले हो गए। वो दो घंटा डिले नहीं होता तो कल ही पीएम हो जाता और एफआईआर भी कल ही दर्ज हो जाती थी। लेकिन वही वैसे मैंने हमारी एंट्री भी ले लिया है, तो एफआईआर जो लेट हो रही है केवल उनकी वजह से हो रही है। तो कल वो निकालने देते तुरंत पीएम हो जाता तो ये बात होती नहीं थी।
चलो, तो ये देखिए यहाँ पर जो सारी बातें हमको समझ में आ रही है, तो पुलिस प्रशासन ने जो है वो अपनी तरफ से सारी सफाई दे चुके हैं। अब परिवार की वजह से परिवार का क्या मानना है, परिवार की क्या मांगे हैं, वो हम जानेंगे। हमारे साथ जो है मृतक के भाई है, क्या क्या चाहते हैं आप, क्या मांग रहेगी आपकी?
मैडम इसमें जो परिवार के लोग हैं उनके ये उनके मृत्यु के जिम्मेदार है और उनको सख्त से सख्त कार्रवाई हो। उसमें पहला नाम है सुशील सिलकदास कापसेकर, दूसरा नाम है सिलकदास कापसेकर, तीसरा नाम है दीपक कापसेकर, चौथा नाम है प्रीति ने दीपक कापसेकर, पांचवा नाम है विद्या गीतकार कापसेकर और छठवां नाम है गीतकार कापसेकर, जो उस गांव का पुलिस पटेल है। वो खुद इस घटना का षड्यंत्रकारी है और पूरा षड्यंत्र उसका रचा हुआ है, पुलिस पटेल का रचा हुआ है। और ये जो वारदात कहीं ना कहीं उस लड़की को बच्चे न होने के कारण इस घटना को अंजाम दिया गया है।
मृतक का नाम आशा कापसेकर है और आशा कापसेकर इनको बच्चे नहीं हो रहे थे और इस वजह से उनके घर परिवार के लोग चाहते थे कि वो वहाँ ना रहे। और हमारे साथ एक साथी उनके परिवार का हिस्सा है, क्या बताएंगे इस घटना को लेकर?
जी मैडम, कैसे उन परिवार में जो झगड़े होते थे, मैं इस दौरान कैसे तीन बार हस्तक्षेप किया मेरी माम बहन ने। मैं तीन बार गया और उनके बीच में मैं देखा कि भाई किस विषय को लेकर झगड़े हो रहे हैं। तो वहाँ पर देखा तो ऐसा कोई इशू नहीं था जिसके वजह से झगड़े होना था, लेकिन वहाँ पर ये का कारण था क्योंकि उस बच्चे को कैसे कोई औलाद नहीं थी, उसके वजह से उसको प्रताड़ित कर रहे थे। और कैसे कि वो जो उसका हस्बैंड है उसको मार कर कैसे कि कई दिन आठ दिन बाहर जाना फिर आना, इस तरह से करते थे। तो उसके अंदर में कैसे कि उसका जो कैसे कि ससुर है, बच्ची का ससुर है, उसके पीछे उसका पूरा रोल है और साथ में जो पुलिस पाटिल है तो उसका कैसे कि आम भूमिका है, क्योंकि इसको कैसे भगाया जाए। उसको बहुत बार मारपीट करते रहे, मारपीट करते रहे, लेकिन उसने कभी घर नहीं छोड़ी। यहाँ तक कि हमने बच्ची को कहा कि भाई ये ससुराल में कैसा कि तेरा नहीं हो सकता बेटा, तू यहाँ से इनको छोड़ दे। फिर भी बच्ची ने बोली कि नहीं मैं नहीं छोड़ना चाहती, मैं यहीं रहूँगी। बच्ची ने हमें कई बार बताया कि ये ऐसी ऐसी बातें करते कि जहाँ पे कैसे कि दूसरी घर वाले लाने की बात करते हैं और ये ऐसे हालात में इनका ये सोच है। तो हमने कहा कि भाई अगर ऐसी सोच है इनकी तो कोई बात नहीं, आप इस घर को छोड़ दो। लेकिन बच्ची ने कहा कि मैं इस घर को नहीं छोड़ूंगी। तो वो किसी तरह से इस घर को छोड़ के जाए और इसकी बला ख़त्म हो और हम दूसरी लाए, ऐसे वो पूरे के पूरे प्लानिंग में थे।
और उनका प्लान अभी सफल भी होते हुए नजर आ रहा है, क्योंकि जिस प्रकार से कार्रवाई का मोड़ जा रहा है, अब तो ये जो कुछ भी है दारमदार जो है पीएम रिपोर्ट पर आधारित।
यस यस मैडम, कैसे हुआ? हाँ यस यस, देखिए हाँ यस यस यस, जो कुछ भी है मैडम दारमदार पीएम रिपोर्ट के भी आधार पे है। और जिस दिन बच्ची को कैसे कि है ना भाई को फ़ोन आया रात के डेढ़ दो बजे, कोई भाई अगर किसी कैसे कोई बहन अगर भाई को फ़ोन करती है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ कारण है। और ये कारण ऐसा था कि मैं आपको बता रहा हूँ, मेरा ऐसा अनुमान बोलता है, ये मेरा अपना ओपिनियन है कि उस बच्ची को उस रात में मारा गया और बेहान बेहान उसने मारा गया और असहनीय उसको पीड़ा हुई और उसने भाई को फ़ोन किया कि भाई अब मैं यहाँ नहीं रहना चाहती। तो कैसे कि उसको इतनी तकलीफदायक पीड़ा दी गई और वो नहीं रहना चाहती तो मुझे आके लेके जाओ। तो इन्होंने बोले कि ठीक है हम लोग सुबह आके लेके जाएंगे। तो उस दौरान क्या हुआ कि कैसे है कि उस दौरान उसको जो कैसे कि जो मार पड़ा था तो आंतरिक मार होने की वजह से उसकी उसी दौरान डेट हो गई, डेट हो गई। और पैटिया के करीब उन्होंने क्या काम किया, पैटिया के करीब में उस बच्ची को जैसे मर गई तो उन्होंने सोचा कि भाई ये तो अपने ऊपर आ गई, अब कैसा करेंगे, उसको आत्महत्या का रूप दिया गया और पीछे की कुएं में उनको कैसे कि हाँ छोड़ दिया गया। तो यह उसको आत्महत्या का रूप दिया गया, ये एक्चुअली मर्डर है, मर्डर है मैडम।
ये बड़ी बात आ रही है, आत्महत्या का रूप दिया जा रहा है और ये मर्डर है, ऐसा बड़ा आरोप परिवार की तरफ से लग रहा है। पुलिस प्रशासन का ये कहना है जब तक पीएम रिपोर्ट नहीं आएगी तब तक एफआईआर नहीं हो सकती है और पीएम रिपोर्ट के बाद ही एफआईआर होगी।
और एक बात,
ये बड़ी बात, बड़ी बात पुलिस, पुलिस प्रशासन की तरफ से आ रही है। क्या कहना चाह रहे हैं?
और एक बात, हाँ, और एक बात मैं कहना चाहूँगा, पुलिस प्रशासन अपने को कोऑपरेट जितना करे कर सकती है, अगर ना करे, अगर हम पुलिस प्रशासन के कोऑपरेट से अगर कैसे सहमत नहीं हुए तो हम सीबीआई इन्वेस्टिगेशन कराएंगे।
तो सीबीआई की मांग भी कर रहे हैं परिवार के लोग, अगर पुलिस प्रशासन कोऑपरेट नहीं करती है। तो ये तमाम चीज़ों को मैं आपको इसलिए दिखा रही हूँ, हम सोशल लोग हैं और सामाजिक मुद्दों को समझना बहुत ज़रूरी है। सामाजिक मुद्दों में सिर्फ दलित, आदिवासी और ओबीसी की समस्या नहीं आती, महिला भी एक तबका है और महिलाओं के साथ लगातार प्रताड़ना होती रहती है। ये भारत है दोस्तों, और भारत पुरुष प्रधान देश है। अगर भारत में महिला की इज्जत तब होती है जब उसका पति जिंदा हो। भारत में महिला की इज्जत तब होती है जब उसे बच्चे हो। अगर उसे बच्चे नहीं हो तो उसे बांझ कहा जाता है, अगर उसे पति ना हो तो उसे विधवा कहा जाता है। फिर चाहे वो इंदिरा गांधी हो, उसे भी मंदिर में घुसने नहीं दिया जाएगा क्योंकि वो विधवा थी। और अगर आपको बच्चे नहीं हो रहे हैं तो आपको जान से हाथ धोना पड़ेगा। ये सामाजिक बीमारी है और इस हाँ, ये जो इस देश के लोग हैं वो सामाजिक तौर से बीमार है, वो मानसिक तौर से बीमार है, वो एक जान की कीमत नहीं समझ पा रहे हैं। जात पात में बटा हुआ ये जो देश है, ये महिलाओं की शक्ति को, महिलाओं की आत्मसम्मान को, महिला की ज़िंदगी को भी नहीं बख्श रहा है। इस बारे में आपका क्या ख्याल है, आप क्या सोचते हैं? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। बने रहे the thing पर। जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुँचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।